जय माता दी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, सावन मास में सोमवार का व्रत भगवान शिव की कृपा दिलाने वाला व्रत होता है। कुछ भक्त सावन मास के सिर्फ सावन मास के ही सोमवार का व्रत करते हैं और कुछ भक्त सोलह सोमवार के व्रत की शुरुआत करते हैं। इसी प्रकार से कुछ भक्त ऐसे होते हैं भगवान भोलेनाथ के जो पूरे वर्ष हर सोमवार का व्रत करते हैं। तो अपने अपने श्रद्धा होती है, जिस भी श्रद्धा से जिस भी कामना से आप व्रत करते हैं, भगवान भोलेनाथ की कृपा पाने के लिए सोमवार का व्रत बहुत ही श्रेष्ठ व्रत होता है। आप किसी भी कामना से करें, बहुत शीघ्र पूर्ण हो जाती है। दोस्तों, सावन मास में अगर आप सोमवार का व्रत कर रहे हैं तो किस प्रकार से आपको पूजा आराधना करनी चाहिए, कौन सी विधि होती है पूजा की, किस तरह से आप व्रत की शुरुआत करेंगे, ये सभी बातें मैं आज आपसे इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। पूजा की संपूर्ण विधि और जो भी मन में हमारे संशय होते हैं, जो भी प्रश्न होते हैं व्रत से जुड़े हुए, उन प्रश्नों के बारे में भी आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ। जैसे कि अगर आप पहली बार व्रत शुरू कर रहे हैं तो सबसे पहले प्रश्न ये आता है कि इस व्रत को कौन-कौन कर सकता है और किस कामना से किया जा सकता है। क्या पुरुष भी इस व्रत को कर सकते हैं? कितने व्रत हमें सावन में सोमवार के करने चाहिए? पूजा कब करनी चाहिए? पूजा हम सुबह करें या शाम को करें? और सबसे बड़ा जो प्रश्न आता है कि व्रत कथा की पुस्तक हम किस समय पढ़ें, सुबह पढ़ना चाहिए या शाम को पढ़नी चाहिए? भगवान भोलेनाथ को कौन सी वस्तुएं हमें अर्पित करनी चाहिए, कौन सी वस्तुएं भूल कर भी नहीं चढ़ानी चाहिए, इस बारे में भी बात करेंगे। और जो अगला प्रश्न होता है कि किस प्रकार से हम पूजा करें अगर हमें पूजा की पूरी सामग्री नहीं मिल पाती है, मान लीजिए बेलपत्र नहीं मिला या धतूरा नहीं मिला, तो हम किस प्रकार से पूजा आराधना करें। व्रत में हमें क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, क्या व्रत में हम नमक खा सकते हैं, पीरियड्स में व्रत कैसे करें और व्रत के बीच में अगर पीरियड्स आ जाते हैं तो किस प्रकार से हम व्रत को कंटिन्यू रखें, क्या मंदिर जाना ज़रूरी है, मतलब अगर मंदिर ना जा पाएँ, घर के आसपास कोई मंदिर ना हो, मंदिर ना जा पाएँ तो किस प्रकार से हम घर में पूजा करें, और अगर घर में शिवलिंग भी ना हो तो क्या हम फोटो की पूजा कर सकते हैं। घर में अगर हम पूजा कर रहे हैं तो जो पूजन की सामग्री होती है भगवान भोलेनाथ की, जैसे कि बिल्व पत्र, धतूरा, अक्षत, जो चीजें हम भगवान शिव को अर्पित करते हैं, उस सामग्री का हमें क्या करना चाहिए। व्रत कब खोलना चाहिए, सूर्यास्त से पहले या सूर्यास्त के बाद, किस रंग के वस्त्र धारण करके भगवान शिव की पूजा करनी चाहिए, ये तमाम प्रश्न होते हैं, तमाम संशय होते हैं जो हमारे मन में होते हैं। और इसी तरह के बहुत सारे प्रश्न आप लोगों के कमेंट बॉक्स में भी आए हुए हैं, तो इन प्रश्नों को मैंने शामिल किया है इस वीडियो में। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक भी कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए।
बात करते हैं सबसे पहले कि सावन सोमवार व्रत की विधि क्या होती है, किस प्रकार से हम सावन के सोमवार के व्रत की शुरुआत करें। देखिए, सावन मास का सोमवार बहुत महत्वपूर्ण व्रत होता है। तो जिस दिन आपको व्रत करना है, आप प्रातःकाल जल्दी उठेंगे और स्नान इत्यादि करने के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करें। वस्त्र आप किसी भी रंग के धारण करें, ध्यान रखें कि वो हल्के रंग के वस्त्र होने चाहिए। वैसे अगर आप पुरुष हैं, आप सफ़ेद वस्त्र धारण करके भी पूजा कर सकते हैं, लेकिन महिलाएं सफ़ेद रंग के वस्त्र धारण ना करें। कोई भी हल्का रंग, लाल, पीले, गुलाबी, हरे, कोई भी रंग धारण करके भगवान शिव की पूजा आराधना सुहागिन स्त्रियां कर सकती हैं। लड़कियां भी किसी भी रंग के वस्त्र धारण करके भगवान शिव की पूजा कर सकती हैं। तो वस्त्रों को लेकर सिर्फ हमें एक चीज ध्यान रखनी होती है, सावन मास में काले और नीले रंग के वस्त्र ना धारण करें तो बहुत अच्छा होता है। भगवान शिव की पूजा में काले और नीले रंग के वस्त्रों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। फिर आपको भगवान शिव की जब आप पूजा करें, जैसे कि आपने नहा लिया, स्नान इत्यादि करने के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करें, उसके बाद से आपको भगवान शिव की पूजा करनी है। तो भगवान शिव के लिए सबसे पहले आप अपने घर में, घर का ईशान कोण जो मंदिर है, वहां पर आपको शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करना है। शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करके आप आसन बिछाकर बैठ जाएं। हाथ में थोड़ा सा जल लें, थोड़ा सा पुष्प लें और अक्षत लेना है आपको, सफ़ेद पुष्प लेना है और भगवान शिव के सामने मन में ये भगवान शिव का ध्यान करते हुए, उनको स्मरण करते हुए व्रत का संकल्प लेना है कि आज आप इस व्रत का शुरुआत कर रहे हैं और किसी कामना से अगर आप कर रहे हैं, जैसे कि हम मैं सावन सोमवार का व्रत कर रही हूँ, कोई मेरी विशेष कामना है, तो उस कामना को भी भगवान शिव के सामने बोलना है और इसके साथ ही भगवान शिव से प्रार्थना भी करनी है कि इस व्रत को निर्विघ्न वो पूर्ण कराएं, आपकी जो भी कामना हो उसे बहुत ही शीघ्र पूर्ण करें। इसके लिए प्रार्थना करते हुए व्रत का संकल्प लेकर आप उस अक्षत और जल जो आपने हाथ में ले रखा है उसे भगवान शिव के सामने आपको छोड़ देना है। व्रत आपका शुरू हो गया। इसके बाद आप भगवान शिव की विधिवत पूजा आराधना कीजिए, धूप दीप नैवेद्य अर्पित कीजिए। उनकी जो प्रिय वस्तुएं होती हैं, जैसे कि बिल्वपत्र, भांग, धतूरा, सफेद चंदन से भगवान शिव को तिलक किया जाता है। भस्म हो तो अगर आपके पास भस्म हो तो भस्म का प्रयोग करें। इस प्रकार से विधिवत भगवान शिव की पूजा आराधना करें। अब बात करते हैं कि किस प्रकार से आपको दिन में फल लेना है, जल लेना है, पूजा किस प्रकार से करना है। तो इस सब की विधि को मैं वीडियो में आगे शेयर करती हूँ, आप वीडियो में अंत तक बने रहें, आपके सभी प्रश्नों के जवाब आपको मिल जाएंगे। अगला जो आपका प्रश्न आता है, व्रत कौन कौन कर सकता है, क्या पुरुष भी इस व्रत को कर सकते हैं? अक्सर लड़कों का ये प्रश्न होता है कि क्या हम भी इस व्रत को कर सकते हैं, मन चाहे जीवन साथी के लिए। जी हाँ, इस व्रत को कोई भी कर सकता है। कुंवारी लड़कियां कर सकती हैं, सुहागिन स्त्रियां कर सकती हैं, या फिर आप पुरुष हैं, लड़के हैं तो भी कर सकते हैं। इस व्रत को मन चाहे जीवन साथी की कामना से कुंवारी लड़कियां करती हैं और जो सौभाग्यवती स्त्रियां हैं वो इस व्रत को संतान की प्राप्ति के लिए या फिर दाम्पत्य जीवन को सुखमय बनाने के लिए, घर में सुख समृद्धि के लिए इस व्रत को किया जाता है। तो पुरुष भी इस व्रत को कर सकते हैं अपनी नौकरी या व्यापार में तरक्की के लिए, जीवन में सफलता के लिए, या आपकी कोई भी विशेष कामना हो, मनचाहा जीवन साथी चाहते हैं तो इसके लिए भी पुरुष इस व्रत को कर सकते हैं।
अगला जो आपका प्रश्न आता है कि क्या सावन में हमें सभी सोमवार के व्रत करने चाहिए, कितने सोमवार के व्रत करें सावन के? देखिए, सावन मास में कई बार चार सोमवार आते हैं, कई बार पांच सोमवार आते हैं। जैसे कि इस बार सिर्फ चार ही सोमवार पड़े हैं सावन मास में, तो आप इन चारों सोमवार का व्रत कर सकते हैं। अगर आप महिला हैं और पूरे चारों सोमवार के व्रत में शुद्ध अवस्था में हैं तो आप चार सोमवार के व्रत कर सकते हैं, या फिर अगर आप किसी समय में शुद्ध नहीं है तो आप उस व्रत को स्किप करके और आगे वाले व्रत को कर सकते हैं। तो सावन में चार या पांच सोमवार व्रत आते हैं, तो इसमें आप चाहें तो पांचों या चारों सोमवार को कर सकते हैं, या जिस भी प्रकार से आपकी स्थिति होती है, जैसे कि शुद्धता की स्थिति है तो आप सभी सोमवार कर सकते हैं, और अगर ऐसा नहीं है तो जिस सोमवार को आप अशुद्ध हैं, मतलब पीरियड्स की अवस्था है, आप उस व्रत को छोड़कर अगला व्रत आप कर सकते हैं। अगला जो आपका प्रश्न होता है, पूजा कब करें, सुबह या शाम को? देखिए, पूजा जैसे कि मैंने अभी आपको व्रत की विधि बताई, तो प्रातःकाल की पूजा बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि व्रत का हमें संकल्प सुबह ही लेना होता है। अगर हम सुबह व्रत का संकल्प नहीं लेते हैं, स्नान इत्यादि करके आप बिना पूजा किए, बिना संकल्प लिए व्रत के और आप रह जाते हैं, शाम को सिर्फ पूजा करते हैं, तो ये व्रत तो नहीं माना जाएगा। आप उपवास भी हैं, जैसे कि आपने कुछ नहीं खाया है तो ये उपवास है एक तरीके से, व्रत नहीं माना जाता है। व्रत का मतलब होता है हम प्रातःकाल जब पूजा करें भगवान शिव की, तो हम सुबह ही संकल्प ले लें कि आज मेरा व्रत है। भगवान शिव को ये हम स्मरण करते हुए, ध्यान करते हुए बोलें कि आज मेरा व्रत है सोमवार का, और फिर आप भगवान हमारी व्रत को पूर्ण कराने में हमारी मदद करें। तो सुबह की पूजा बहुत आवश्यक है और शाम को पूजा भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि शाम को हम भगवान शिव की जो संध्या वंदन होती है, आरती होती है, वो भी करनी बहुत आवश्यक होती है। तो दोनों समय की पूजा बहुत ज़रूरी है। अब समय पर निर्भर करता है आपके कि सुबह आपके पास कितना समय है या शाम के समय आपके पास कितना टाइम है। अगर आपके पास सुबह कम समय है तो सिर्फ आप व्रत में पूजा कीजिए, थोड़ी सी पूजा, जैसे संकल्प ले लीजिए कि आपने आज आपको व्रत करना है और धूप दीप भगवान शिव को अर्पित कीजिए, और उसके बाद आप अपना जो भी काम है उस काम को कीजिए, और शाम को फिर विधिवत आपको पूजा करनी होती है अगर आपके पास शाम को समय है तो। और इसी तरह से अगर आपके पास शाम को समय कम है तो आप सुबह ही पूजा की पूरी जो पूजा होती है, जैसे कि पूजा करना, व्रत, धूप दीप, नैवेद्य अर्पित करने, व्रत की कथा किस समय पढ़नी है, व्रत की कथा भी इसी प्रकार से, जैसे कि आपके पास सुबह समय है सुबह पढ़ लीजिए, शाम को समय है शाम को पढ़ लीजिए। समय के हिसाब से निर्धारित कर लीजिए कि कौन से वक्त में आपके पास पूरा समय है जब आप भगवान शिव का ध्यान कर सकते हैं, मंत्र जाप कर सकते हैं, कथा पढ़ सकते हैं और सारी पूजा संपूर्ण विधि से कर सकते हैं। मतलब एक वक्त की पूजा कम से कम आप पूरे विधि विधान से करें, इस तरह का निर्धारित समय आप निर्धारित कर लीजिए अपने हिसाब से।
सुबह संकल्प लेना बहुत आवश्यक है, इसलिए सुबह संकल्प लेकर आप चाहें तो पूरे दिन व्रत रहें और फिर शाम के समय विधिवत पूजा कर लीजिए, तो जैसा आपके पास समय है। अगला जो आपका प्रश्न आता है कि भगवान भोलेनाथ की पूजा में कौन सी चीजें हमें चढ़ानी चाहिए और कौन सी चीजें नहीं चढ़ानी चाहिए। देखिए, हम सभी जानते हैं भगवान शिव को कौन सी वस्तुएं प्रिय होती हैं। बिल्वपत्र भगवान शिव को बहुत प्रिय है। भांग, धतूरा, सफेद चंदन से भगवान शिव को तिलक किया जाता है, त्रिपुंड लगाया जाता है उन्हें। भस्म भगवान शिव को प्रिय है, तो अगर आपके पास भस्म है, भस्म का प्रयोग कर सकते हैं। अक्षत, जैसे कि चावल के बिल्कुल भी टूटे हुए दाने ना हो, ऐसे अक्षत का प्रयोग हम पूजा में करते हैं भगवान शिव की। जल से अभिषेक करते हैं। पंचामृत अगर आपके पास है, दूध, दही, घी, शहद, शक्कर, तो पंचामृत जरूर भगवान शिव की पूजा में शामिल करें। और इसी प्रकार से भगवान शिव के लिए आप नैवेद्य तैयार करें, जैसे कि आप खीर बना सकते हैं तो खीर बना लीजिए, नहीं तो सफ़ेद मिठाई आप मंगवा कर भगवान शिव को अर्पित करें। और फलों में आप कोई सा भी फल भगवान शिव को अर्पित कर सकते हैं। तो पूरे विधि विधान से पूजा के लिए सामग्री सारी होनी बहुत आवश्यक होती है। और अगर कोई सामग्री आपको नहीं मिलती है, जैसे कि बिल्व पत्र के लिए बहुत ज़्यादा प्रश्न आते हैं कि बिल्व पत्र नहीं मिल रहा तो क्या करें। देखिए, बिल्व पत्र अगर आपके पास पहले का चढ़ा हुआ है तो आप अगर वो खंडित नहीं है, पूरी तरह से शुद्ध है, तो आप उसको धोकर दोबारा भी भगवान शिव को चढ़ा सकते हैं। भगवान शिव को बिल्वपत्र इतना प्रिय है कि अगर आपके पास बिल्वपत्र ना हो तो सूखे हुए बिल्वपत्र का चूर्ण बनाकर भी भगवान शिव पर आप अर्पित कर सकते हैं और उससे भी भगवान शिव की उतनी ही कृपा आपको प्राप्त होती है। तो ये दोनों ही तरीके होते हैं कि आपके पास पुराना बेलपत्र हो तो आप उसको भी यूज कर सकते हैं, धोकर साफ करके शुद्ध करके। और अगर आप मंदिर जा रहे हैं वहां पर भी आपके पास बेलपत्र नहीं हो, वैसे तो जब भी हम मंदिर जाएं इस बात का ध्यान रखें कि पूजा की सामग्री हमारे पास पूरी होनी चाहिए और सारी सामग्री हमारी अपनी होनी चाहिए। लेकिन बेलपत्र के लिए ऐसा कहा गया है कि अगर आपके पास बेलपत्र ना हो तो मंदिर पर चढ़ा हुआ बेलपत्र भी आप धोकर दोबारा से उस बेलपत्र को चढ़ा सकते हैं। जैसे किसी और ने भी चढ़ाया है तब भी आप उसे धोकर खुद उस बेलपत्र को चढ़ा सकते हैं। तो इस प्रकार से भी आप भगवान शिव की पूजा में सामग्री का प्रयोग कर सकते हैं। अगला जो प्रश्न होता है, व्रत में हमें क्या खाना चाहिए और क्या हम शाम के समय नमक खा सकते हैं। देखिए, पूरे दिन आपको व्रत रहना है तो व्रत में आप फलाहार करेंगे। जैसे कि दिन में आप व्रत का संकल्प लेकर व्रत शुरू करते हैं तो दिन में आप फलाहार लेंगे, फल ले सकते हैं, कोई भी फल आप खा सकते हैं, जूस ले सकते हैं। और इस प्रकार से जैसे सावन में दूध का प्रयोग नहीं किया जाता है, दूध नहीं पीना चाहिए, तो आप अगर सावन में दूध का त्याग कर दें तो बहुत अच्छी बात है। और जो लोग दूध का त्याग नहीं करते हैं वो कम से कम सावन में जैसे सोमवार का व्रत कर रहे हैं तो सोमवार के दिन आप दूध ना लें, चाय आप पी सकते हैं दूध की बनाकर, लेकिन आपको दूध नहीं लेना चाहिए।
नमक खा सकते हैं। देखिए, नमक का प्रयोग किसी भी साप्ताहिक व्रत में नहीं माना गया है। शाम के समय अगर आप मीठा भोजन करते हैं बहुत अच्छा होता है, क्योंकि एक ही वक्त हमें शाम को अन्न खाना होता है, भोजन करना होता है। तो आप शाम को भगवान शिव को चढ़ाने के लिए जो आप भोग प्रसाद बनाते हैं उसके साथ ही आप कोई भी मीठा भोजन कर सकते हैं। तो शाम को आप मीठा भोजन लें, बहुत अच्छी बात है। लेकिन जो लोग असमर्थ हैं, मतलब अस्वस्थ हैं, बिल्कुल ही नमक के बिना उनको नहीं चलेगा, तो शाम को चाहें तो सेंधा नमक भोजन में प्रयोग कर सकते हैं। उस अवस्था में जब आप बिल्कुल भी मतलब बिना नमक के नहीं रह सकते हैं, तभी आपको इस चीज का प्रयोग करना चाहिए। अगला जो प्रश्न आता है कि क्या पीरियड्स में व्रत कर सकते हैं? देखिए, सावन सोमवार का व्रत सिर्फ चार या पांच ही हम कर रहे होते हैं, तो कोई ऐसा विशेष हम जैसे संकल्पित व्रत करते हैं कि सोलह सोमवार का व्रत हम करेंगे, तो उसमें होता है कि हमें पूरे व्रत करने होते हैं, चाहे पीरियड्स में हो या ना हो, हमें व्रत सभी करने हैं। लेकिन सावन सोमवार के व्रत में ऐसा नियम नहीं है। जिस भी व्रत में आप ऐसी अवस्था में हैं, आप उस व्रत को छोड़कर अगले व्रत को कर सकते हैं। और जिस दिन आपका व्रत है, मान लीजिए आपका व्रत उसी दिन है, आपने सुबह की पूजा कर ली है और बीच में आपको पीरियड्स आ जाते हैं, तो कई बार क्या करते हैं लोग, जैसे ही पीरियड्स आता है उनको लगता है व्रत खंडित हो गया और वो नॉर्मल जो खाना बना होता है उसे वो ग्रहण कर लेते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, इससे आपको दोष लगता है। अगर आपने सुबह व्रत का संकल्प लेकर व्रत कर लिया है शुरू और आपने पूजा भी कर ली है, तो आपको चाहिए कि आप बीच में अगर पीरियड्स आ भी जाता है तो व्रत को कंटिन्यू करें। शाम को फिर से आप जैसे कोई भी घर में सदस्य है जो प्रसाद बनाता है तो उससे आप प्रसाद बनवाकर और भगवान को चढ़वा दें, आरती करवा दें घर में कोई दूसरा सदस्य है तो उससे, और पूरे नियम आप व्रत के पालन करें, क्योंकि ये व्रत आपका माना जाएगा, बिल्कुल गिना जाएगा, भगवान शिव की कृपा आपको अवश्य प्राप्त होगी। लेकिन व्रत आप कंटिन्यू रखें, बीच में व्रत को नहीं छोड़ना चाहिए अगर आपने सुबह शुरू कर दिया है तो। अगला जो प्रश्न है कि क्या हमें मंदिर जाना जरूरी है, मंदिर जाकर पूजा करना जरूरी है? अगर संभव ना हो मंदिर जाना तो किस प्रकार से हम व्रत और पूजा करें? देखिए, मंदिर जाना जरूरी है, क्योंकि मंदिर जाकर हम भगवान शिव की जो पूजा आराधना करते हैं, शिवलिंग की जो पूजा आराधना करते हैं, मंदिर के जो पवित्र स्थल होता है उसका बहुत अधिक महत्व होता है। लेकिन अगर आप मंदिर नहीं जा पाते हैं किसी भी कारणवश, आपके घर के आसपास मान लीजिए कोई मंदिर नहीं है या फिर आप नहीं जा पा रहे हैं मंदिर, तो आप घर में भी भगवान शिव की पूजा कर सकते हैं। अगर आपके पास शिवलिंग है तो शिवलिंग का अभिषेक करके विधिवत घर में ही पूजा कर सकते हैं। और शिवलिंग भी ना हो तो आप घर में जो भगवान शिव की मूर्ति होती है, जैसे कि प्रतिमा है, फोटो है भगवान शिव की, पूरे शिव परिवार की, उस फोटो को आप एक चौकी पर स्थापित करके विधि विधान से उनकी पूजा आराधना करें। हाँ, अभिषेक आप नहीं कर पाते हैं, जैसे कि आप शिवलिंग का अभिषेक करते हैं उसका बहुत अधिक फल प्राप्त होता है, पर अगर आप फोटो की पूजा करते हैं आप अभिषेक नहीं कर पाएंगे, पर पूजा पूरे विधि विधान से आप कर सकते हैं, कोई संशय नहीं है। और अगर आप घर में चाहें तो मिट्टी का शिवलिंग बनाकर भी पूजा कर सकते हैं, लेकिन अगर आप मिट्टी का शिवलिंग बनाते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि संध्या होने से पहले, सूर्यास्त होने से पहले उस मिट्टी के शिवलिंग को विसर्जित कर देना है। तो इस प्रकार से आप घर में भी पूजा कर सकते हैं पूरे विधि विधान से। पूजन सामग्री जो हमने भगवान शिव को अर्पित की है, अगर हम घर में पूजा कर रहे हैं तो उस सामग्री का हमें क्या करना चाहिए। देखिए, घर में आप पूजा कर रहे हैं, जो भी सामग्री आपने भगवान शिव को अर्पित की है, जैसे कि बिल्व पत्र, भांग, धतूरा, हम जो भी चीजें भगवान शिव को अर्पित करते हैं, अगले दिन या फिर उसी दिन शाम के समय, सुबह आपने जो चढ़ाई है वो चीजें शाम को उतारेंगे, फिर शाम को दूसरी चीजें चढ़ाई जाती हैं। तो जो आपने सुबह चीज चढ़ाई है भगवान शिव को, जो भी वस्तुएं आपने सुबह अर्पित की हैं, शाम को उन सभी चीजों को उठाकर आप अपने घर के गमले में जो कच्ची मिट्टी है उसके नीचे दबा दीजिए। या फिर अगर आपके पास जल प्रवाह करने की जगह है, कहीं पर भी शुद्ध बहता हुआ जल मिल रहा हो तो आप जल में प्रवाहित करें। अगर जल प्रवाह की सुविधा ना हो तो आप अपने घर के ही गमले में कच्ची मिट्टी में दबा दें, ये श्रेष्ठ होगा, क्योंकि ऐसे में वो जो सामग्री है किसी के पैरों के तले नहीं आएगी तो आपको दोष नहीं लगेगा। तो इस प्रकार से आपको व्रत के नियम, पूजा की सामग्री का ध्यान रखना है। अगला जो प्रश्न होता है, व्रत किस समय खोलना चाहिए? क्या सूर्यास्त के पहले खोलें या सूर्यास्त के बाद खोलें? नहीं, व्रत हमें हमेशा सूर्यास्त के बाद यानी कि संध्या वंदन जो हम प्रदोष काल में करेंगे उसके बाद ही व्रत खोलना है। तो संध्या समय कब होती है? प्रदोष काल का समय। प्रदोष काल में भगवान शिव की पूजा आराधना की जाती है। सूर्यास्त से 45 मिनट से पहले और 45 मिनट बाद का जो समय होता है ये प्रदोष काल का समय होता है और इस समय में हम भगवान शिव की पूजा आराधना करते हैं। तो जब आप भगवान शिव की पूजा आराधना प्रदोष काल में करेंगे तो प्रदोष काल में पूजा करते करते संध्या हो जाती है, मतलब सूर्यास्त हो जाता है, और उसके बाद भगवान शिव की आरती, पूजा, जो भी आपको मंत्र जप करना है, जो भी आपने नियम व्रत का ले रखा है, वो सभी संकल्पित नियम आप शाम को पूरा करके फिर आप उसके बाद भगवान शिव का जो भोग प्रसाद आपने अर्पित किया है उसी प्रसाद में से आप सबको वितरित कीजिए और थोड़े से प्रसाद अपने लिए भी रखें और उसके साथ ही आप कोई मीठा अन्न खाकर इस व्रत को खोल सकते हैं। दोस्तों, सावन मास भगवान शिव की कृपा दिलाने वाला बहुत ही पावन मास होता है। इस महीने में आप भगवान शिव की पूजा आराधना करते हैं, उनके मंत्र जप करते हैं तो आपके मन की समस्त कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। और सावन के सोमवार का विशेष महत्व होता है। तो अगर आप सभी सोमवार के व्रत नहीं कर पाते हैं, जैसे सावन में चार या पांच सोमवार आते हैं, इस बार चार सोमवार है, तो अगर आप चारों सोमवार के व्रत का पालन नहीं कर पाते हैं तो एक कृष्ण पक्ष का और एक शुक्ल पक्ष का, इस प्रकार से भी आप व्रत करके, व्रत के नियम का पालन करके भगवान शिव की कृपा प्राप्त कर सकते हैं और अपनी कामना भगवान शिव को कहें। बहुत ही शीघ्र भगवान शिव की कृपा पाना चाहते हैं तो सोमवार के दिन विधि विधान से भगवान शिव की पूजा आराधना कीजिए। हमसे अगर कोई भी भूल चूक हो जाती है, हम भगवान से क्षमा मांगते हैं, प्रार्थना करते हैं। भगवान भोलेनाथ औढरदानी है, बहुत ही शीघ्र अपने भक्तों पर कृपा करते हैं और भक्तों की गलतियों को भी क्षमा कर देते हैं। अगर हमारे मन में श्रद्धा हो, भक्ति हो, अपार प्रेम हो भगवान शिव के लिए तो हमारी अगर छोटी मोटी कोई गलती हो भी जाती है तो भगवान भोलेनाथ उसे अवश्य क्षमा करते हैं। मन में कोई भी संशय ना रखकर इस व्रत को कीजिए पूरे श्रद्धा भाव से। तो उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो में जो भी प्रश्न थे आपके लिए उपयोगी सिद्ध होंगे और वीडियो आपको अवश्य अच्छी लगेगी। अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस कर लीजिए। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगती है और अगली वीडियो आपको किस चीज़ की चाहिए, इसके लिए भी आप, आप कमेंट ज़रूर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।